जय हिंद, मेरा नाम डॉक्टर जय सिंह है और मैं आज आपको बताऊंगा कि ग्रहण क्या होता है, grahan kab lagta hai और कैसे लगता है, और ये भी बताऊंगा कि transit क्या होता है, jwar bhata कैसे समुद्र में पैदा होते हैं। तो सर्वप्रथम ये जानिए कि ग्रहण होता क्या है। देखिए, ग्रहण किसी भी आकाशीय पिंड का किसी दूसरे आकाशीय पिंड के छाया में आ जाना या किसी दूसरे पिंड के द्वारा उसको छाया में ला देना, यह ग्रहण कहलाता है। तो यहाँ पे आप देखिए कि सूरज और पृथ्वी इसके बीच में जब चंद्रमा आ जाता है और एक लाइनियर पोजीशन बनाता है 180 डिग्री पे, तो आप देख रहे हैं कि मून की छाया अर्थ पे पड़ेगा, तो इसको कहेंगे सूर्य ग्रहण। ये स्थिति पैदा कब होता है? देखिए, ये स्थिति कब पैदा होगा? जब अमावस्या होगा। यानी कि एक तो ये आप लाइनियर पोजीशन होना चाहिए, सूरज, चंद्रमा और पृथ्वी के एक सीध में होना चाहिए, उसको बोलते हैं लाइनियर पोजीशन, और इसी को कंजक्शन बोलते हैं, युति कहते हैं। जब पृथ्वी के एक साइड में चंद्रमा और सूरज होता है तो उसको युति कहते हैं, लेकिन जब पृथ्वी यहां पे आ जाएगा बीच में, यहां पे इधर मून हो जाएगा, इधर सन हो जाएगा, तो उसको वियुति कहते हैं। जैसे ये आप देख रहे हैं, अगर हमारे इस तरफ में चंद्रमा है, उधर सूरज है, तो इसको युति कहेंगे, लेकिन इधर चंद्रमा आ गया, इधर सूरज हो गया, बीच में पृथ्वी है, तो उसको वियुति कहेंगे। तो आप यहां पर देख रहे हैं कि युति की स्थिति है, कंजक्शन की स्थिति है। दूसरी है कि इस स्थिति में न्यू मून होता है, इसको अमावस्या बोलते हैं। तो यहां पे न्यू मून होगा तब इसमें ग्रहण लगेगा। ये syzygy का पोजीशन नहीं होना चाहिए। syzygy के पोजीशन में क्या होते हैं कि यह जो मून है यह थोड़ा ऊपर या नीचे होगा, 5 डिग्री के कोण पे झुका हुआ है मून, तो इसके कारण यहाँ पे सूर्य ग्रहण नहीं लगेगा। तो सूर्य ग्रहण जब भी लगेगा तो लाइनियर पोजीशन होना चाहिए और न्यू मून का पोजीशन भी होना चाहिए और कंजक्शन की स्थिति होनी चाहिए, तब जाके सूर्य ग्रहण लगेगा। अब सूर्य ग्रहण तीन प्रकार का होता है, एक है पार्सल, दूसरा है एनुलर, तीसरा है टोटल, और एक और है हाइब्रिड Solar eclipse भी होता है। तो ये क्या होता है इसको देख लीजिए। पार्सल कहते हैं आंशिक सूर्य ग्रहण को। जब सूर्य ग्रहण आंशिक रूप से लगता है, यानी कि पृथ्वी पे बहुत थोड़ा सा लगता है, तो उसको कहेंगे आंशिक सूर्य ग्रहण। जैसे मान लेते हैं कि हम ये पूरा पृथ्वी है, इसका थोड़ा सा हिस्सा अगर ढकता है चंद्रमा के द्वारा तो उसको कहेंगे आंशिक। और एनुलर, एनुलर कहते हैं कि जब यह सूरज के बीच में मून आ जाता है और मून एकदम ठीक बीचों बीच आ जाता है, लेकिन इसका थोड़ा सा प्रकाश जो है ना सूरज का, वो पृथ्वी पे आते रहता है, तो उसको कहेंगे एनुलर। यह बीच वाला पोजीशन होता है। एनुलर में क्या होता है कि चारों तरफ से सूरज का एक प्रकाश दिखाई देते रहता है, तो उससे उसको कहते हैं डायमंड, diamond ringh बन जाता है, तो वह होता है एनुलर। एनुलर से ज्यादा एकदम टोटल पूरी तरह से जब ढक लेता है और पृथ्वी के इस हिस्सा से सूरज का हिस्सा ढक जाता है और इस साइड से अंधेरा दिखाई देता है, तो इसी को कहते हैं टोटल Solar eclipse. तो ये आप स्थिति देख रहे हैं और इसको जो स्थिति है अमावस्या के दिन होता है। अब देख लीजिए आप यहाँ पे पूर्णिमा के दिन क्या होता है, यानी कि चंद्र ग्रहण कब लगता है। तो चंद्र ग्रहण की स्थिति में आप देख रहे हैं कि सूरज है एक तरफ, बीच में अर्थ और एक साइड में मून, मतलब यह स्थिति वियुति की स्थिति है, बीच में अर्थ आ गया है और दोनों तरफ एक तरफ सूरज एक तरफ मून है, लेकिन तीनों एक लाइनियर पोजीशन में है, syzygy पोजीशन में नहीं है, एक लाइनियर पोजीशन में है। तो यहां भी ग्रहण लगेगा, उसको कहेंगे पूर्णिमा और इसको कहेंगे चंद्र ग्रहण। तो चंद्र ग्रहण भी तीन प्रकार का होता है। आप देख रहे हैं कि एक होता है टोटल, एक होता है पार्सल, एक होता है पेनम्ब्रल। तो आप देख रहे हैं कि पार्सल क्या होगा, पार्सल का मतलब होता है कि आंशिक लगा है, ज्यादा नहीं लगा है, थोड़ा सा ढक रहा है। लेकिन टोटल क्या होगा, जब अर्थ बीच में आ जाएगा और एक लाइनियर पोजीशन होगा, syzygy का पोजीशन नहीं होना चाहिए, और जब इसका एक बड़ा हिस्सा को ढक लेगा तो पृथ्वी की छाया चंद्रमा पे पड़ेगा, तो इसको कहेंगे lunar eclipse. इसी तरह से एक है पेनम्ब्रल। अब देखिए यहाँ अम्ब्रा है, यहाँ पेनम्ब्रा है। अम्ब्रा उस छाया को कहते हैं जो एकदम डार्क होता है। जितने भी छाया होती है ना उसमें एक अम्ब्रा होता है, एक पेनम्ब्रा होता है। डार्क छाया को कहते हैं अम्ब्रा और जो हल्का हल्का वाला रहता है उसको पेनम्ब्रा कहते हैं। आपकी अपनी परछाई को भी देखिए कभी, बीच में उसका डार्क वाला रहेगा और साइड साइड से उसमें हल्का हल्का रहेगा, तो उसको कहेंगे अम्ब्रा और पेनम्ब्रा। अम्ब्रा की स्थिति में एकदम डार्क हो जाएगा, ये ज्यादा इस हिस्सा ढक जाएगा तो इसको इसमें टोटल eclipse हो जाएगा, और पेनम्ब्रा में आंशिक होगा, पार्सल होगा। ये कब होगा? फुल मून के दिन होगा, लाइनियर पोजीशन में होगा, syzygy में नहीं होगा। अपोजिशन स्थिति है ही, देख रहे हैं अपोजिशन, और ये 3 से 4 घंटा रह सकता है। जबकि Solar eclipse जो है वह 7 से 8 मिनट, ज्यादा से ज्यादा 7.8 मिनट तक होता है। तो क्यों होता है ये आप समझ लीजिए इसमें कि सूर्य ग्रहण जो होता है वो <clears throat> 7 से 8 मिनट के बीच में क्यों होता है, जबकि चंद्र ग्रहण जो होता है इतना लंबा क्यों होता है, 3 से 4 घंटे का। तो आप यहाँ देखिए, सबसे पहले यहाँ आप देख रहे हैं कि चंद्रमा जो है वह पृथ्वी की परिक्रमा कर रहा है पश्चिम से पूरब, ऐसे देख रहे हैं, और अर्थ जो है वह सन की परिक्रमा कर रही है ऐसे। तो ऐसे स्थिति में होता है क्या कि यहाँ पे मून है और यहाँ पे अर्थ है, एक लाइनियर पोजीशन हुआ, ग्रहण लगा। तो होता क्या है कि यह अपने डायरेक्शन में जा रहा है, देख रहे हैं इधर, और पृथ्वी जो है इस डायरेक्शन में जा रही है। दोनों का जो orbital plane है वह एक दूसरे के विपरीत है, दोनों एक दूसरे के से दूर जा रहे हैं। तो इसके कारण क्या है कि यह पोजीशन बनता है, 5-7 मिनट तक ये रहता है, उसके बाद यह पोजीशन बदल जाता है। तो जैसे ही अर्थ यहाँ पे आ गई या मून यहाँ से खिसक गया तो यह हिस्सा जो है सामने आ जाएगा सन के, तो वह eclipse खत्म हो जाएगा। तो ऐसे होता है। इसी तरह से मून का आप देखिए कि मून में इतना देर क्यों होता है। तो मून में आप देख रहे हैं कि बीच में अर्थ है, सन के चारों तरफ से ये परिक्रमा कर रही है और मून जो है वो अर्थ की परिक्रमा कर रहा है। और यहाँ पे देखिए कि स्थिति किस तरह से है, ये एक लाइनियर पोजीशन है जिसमें eclipse हो गया और यहाँ पे अर्थ है और अर्थ जो है वह ऐसे गमन कर रहा है और मून जो है वह भी ऐसे गमन कर रहा है। तो ये दोनों जो है वह कुछ देर तक ये दोनों एक दूसरे के सामने रहते हैं, या 3 से 4 घंटा तक ही हो सकता है कि एक दूसरे के सामने रह जाए। और इससे क्या होगा कि यह लूनर जो eclipse है यह 3 से 4 घंटा तक खिंच जाएगा। अब इसमें देखिए कुछ शब्द आया है कि जैसे पेरिजी क्या होता है, जैसे फुल मून क्या होता है, सुपर मून क्या है, Blue moon क्या है, red moon क्या है। तो ये आप समझ लीजिए, पेरिजी जो है वह ऐसी पोजीशन होता है, आप जानते हैं कि इलिप्टिकल है मून का ऑर्बिटल पथ जो पृथ्वी के चारों तरफ है। तो जब मून सबसे नजदीक रहता है पृथ्वी से तो उसको कहते हैं पेरिजी। उस समय जो चंद्रमा है ये बड़ा दिखाई देता है, बहुत बड़ा, उसको कहते हैं सुपर मून, तो उसको सुपर मून कहते हैं। और साथ ही Blue moon क्या होता है, जब एक कैलेंडर वर्ष के अंदर में दोबारा फुल मून पड़ गया तो उसको कहेंगे Blue moon. और उसके बाद red moon बनेगा, यही Blue moon के बाद वाला जो फुल मून आएगा उसको red moon कहेंगे, उसमें मून की जो है रंग है वो रेड हो जाता है, तो इसको कहेंगे red moon. इसी तरह से आप यहाँ पे देखिए कि transit क्या होता है। तो बुध और शुक्र, देखिए आप देख रहे हैं कि सूरज के बीच में यहाँ पे एक बुध का भी ऑर्बिटल प्लेन है और उसके बाद यहाँ शुक्र का भी एक ऑर्बिटल प्लेन है। तो आप ये कहेंगे कि बताइए, तो बीच में तो बुध आ गया, फिर शुक्र आ गया, तो फिर ये ग्रहण जो है सिर्फ सूर्य और चंद्रमा पर ही क्यों लग रहा है? तो देखिए एक्चुअली है क्या कि चंद्रमा बहुत नजदीक है पृथ्वी से और बुध और जो शुक्र है वो काफी दूर है पृथ्वी से, काफी दूर है, इतनी दूर है कि उस पर ग्रहण नहीं लग पाता है। वह एक पतला छोटा सा क्षेत्रफल का एक छाया जो है वह सन पे पड़ता है, तो छोटा सा छाया पड़ता है, उसी को कहते हैं transit, उसको पारगमन कहते हैं या परागमन कहते हैं। तो ये आप परागमन भी समझ गए हैं। अब बताता है आपको कि jwar bhata कैसे पैदा होता है। देखिए जब भी सूर्य ग्रहण होगा या चंद्र ग्रहण होगा तो समुद्रों में बड़े बड़े ज्वार पैदा होते हैं, बड़ी बड़ी लहरें उठती है, उसको कहते हैं ज्वार। और जब लहरें वापस आने लगती है उसको कहते हैं भाटा, यानी कि jwar bhata पैदा होगा। ये दोनों ही पोजीशन में समुद्रों में बड़े बड़े ज्वार उठते हैं, उसको कहते हैं दीर्घ ज्वार, है ना, spring Tide उसको कहते हैं। लेकिन जब ऐसी पोजीशन होती है, हम आपको बताते हैं अभी। अगर ऐसी पोजीशन हो जाए कि सन यहाँ है और इस साइड में अर्थ है और यहाँ पे मान लेते हैं कि मून आ गया, इस तरह के पोजीशन है, ऐसे ऐसे घूमते घूमते ऐसा हो गया, इसका घूमते घूमते ऐसा हो गया, तो ऐसे समकोणीय स्थिति में 90 डिग्री का कोण बन रहा है इसमें, तो इसको कहेंगे लघु ज्वार का, लघु ज्वार। ये हो गया आपका spring Tide का और ये हो जाएगा नीप टाइड का। तो इस समय में ज्वार तो आएंगे लेकिन उसकी जो तीव्रता है वो कम रहेगी। क्यों रहेगी? क्योंकि देखिए पृथ्वी के ऊपर जो जल है उसको मून भी अपनी तरफ खींच रहा है इसमें और सूरज भी अपनी तरफ खींच रहा है, दोनों अलग अलग दिशाओं में खींच रहे हैं, जिसके कारण इस पे एक बहुत ज्यादा फोर्स नहीं लग पाएगा। इसके कारण जो है यहाँ पे जो ज्वार है वह छोटा होता है। लेकिन इस पोजीशन में आप देख रहे हैं कि अर्थ एक तरफ है, मून एक तरफ और सन एक तरफ, तो ऐसी जो पोजीशन बनता है तो सन तो खींचता ही है, मून भी अपनी शक्ति से खींच रहा है, तो इसमें बड़े बड़े ज्वार पैदा होंगे। अब एक सवाल ये भी आता है कि बताइए कि सूरज ज्यादा खींचता है कि मून ज्यादा खींचता है? तो आप याद रखे रहिएगा कि सूरज के पास बहुत मास है, बहुत ज्यादा ग्रेविटेशन फोर्स है, फिर भी वह ज्यादा नहीं खींच पाता है मून की तुलना में। मून का जो गुरुत्वाकर्षण बल है वह ज्यादा इफेक्टिव है, वह ज्यादा जोर से खींचता है पानियों को, जल को, और साथ ही साथ पृथ्वी भी जो है वह रोटेशन करती है अपने एक्सिस पे, तो उसके कारण पानी जो है वह उसके साथ साथ वह भी थोड़ा सा फेंका जाता है और मून को उसको खींचने में आसानी हो जाता है। तो जब भी jwar bhata पूछेगा क्यों आता है तो उसमें आप कारण बताइएगा कि उसमें सूर्य और चंद्रमा का गुरुत्वाकर्षण शक्ति तो है ही, साथ ही पृथ्वी का खुद का रोटेशन भी है, उसके लिए जिम्मेवार है। और उस टाइम में बड़े बड़े ज्वार आते हैं, इसीलिए कहा जाता है कि जब भी अमावस्या पूर्णिमा की स्थिति होती है तो समुद्रों में मछली मारने वाले मछुआरों और घूमने वाले पर्यटकों को रोक दिया जाता है कि आप उस टाइम में समुद्रों में न जाए। और एक हम बता रहे थे आपको राहु और केतु। देखिए पौराणिक कथा के अनुसार कहा जाता है कि राहु केतु के अनुसार जो है वो राहु केतु के श्राप से सूरज में और चंद्रमा में वो ग्रहण लगता है। तो हुआ क्या था कि एक टाइम ऐसा था कि समुद्र का जब मंथन हुआ, उस पौराणिक कथा में लिखा हुआ है कि समुद्र का मंथन हुआ, उसमें से अमृत निकला। तो अमृत जो है वो पीने के लिए असुरों में और देवताओं के बीच में घमासान युद्ध हो गया। अब इसमें हुआ क्या कि एक रूप बदल करके, कहा जाता है कि मोहिनी का रूप बदल करके वो उन्होंने कहा कि चलिए भैया ये असुर लोग को किसी तरह से रोका जाए अमृत पीने से, नहीं तो अमर हो जाएंगे। और देवताओं को पिलाने का प्लानिंग था, जिसमें देवता और देवता का एक लाइन बनाया गया, एक तरफ असुरों का लाइन बनाया गया। इसमें ऐसे चालाकी से सारे देवताओं को पिलाया जा रहा था। उसी में से एक असुर था, वह उठ करके चला गया देवताओं के लाइन में, और वहां पे मोहिनी जो है उसको अमृत पिला देती है, लेकिन उसको सूरज और चंद्रमा देख लेता है, और सूरज चंद्रमा जब देख लेता है तो वह हल्ला कर देता है कि देखिए उसको अमृत पिला दिए। उसी के बाद में जो है वह विष्णु जी अपना एक चक्र से उसका गर्दन काट देते हैं। तो गर्दन जो काट देते हैं उस व्यक्ति का, तो राहु और केतु बन जाता है, वह राहु और केतु बन जाता है। उसका सर जो है वह राहु हो जाता है और उसका धड़ जो है वो केतु हो जाता है। तो कहा जाता है कि इस तरह से जब पोजीशन होता है कभी कभी तो राहु और केतु हो जाता है। तो राहु केतु के श्राप से सूरज में और चंद्रमा में ग्रहण लगता है। तो ये तो एक पौराणिक मान्यता है, हमारा काम आपका ज्योग्राफी पढ़ाना था, तो आप मुझे लगता है कि आप समझ गए होंगे कि क्या है। लेकिन एक चीज़ और इसमें समझ जाइए कि syzygy पोजीशन और आपका ये लीनियर पोजीशन क्या होता है, क्योंकि हर पूर्णमासी को सूर्य ग्रहण और हम हर अमावस्या को सूर्य ग्रहण और हर पूर्णिमा को चंद्र ग्रहण नहीं लगता है। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि दोनों के orbital plane में थोड़ा सा अंतर है, दोनों एक दूसरे के ऊपर नहीं है, पैरेलल नहीं है। 5 डिग्री झुकाव है चंद्रमा के अपने अक्ष पे और पृथ्वी 23.5 डिग्री झुकी हुई है अपने अक्ष पे। दोनों को मिला दीजिए तो लगभग 28.5 डिग्री का कोण बनता है, 28.5 डिग्री का कोण बनता है। और इसके कारण जो है लीनियर पोजीशन हमेशा नहीं बन पाता है। कभी कभी यही पोजीशन है, आपको सामने से देखने में लग रहा होगा कि ये जो है एकदम सामने है, लीनियर पोजीशन है, लेकिन होता क्या है कि 5 डिग्री झुकी हुई होने के कारण चंद्रमा थोड़ा सा ऊपर की ओर उठा हुआ रहेगा या अंदर की ओर धंसा हुआ रहेगा, जिसके कारण जो है एक पोजीशन बनेगा नहीं। अब इधर से देखने पर होता है क्या कि सीधे इसका जो प्रकाश है वो अर्थ पे पड़ेगा, तो उस टाइम में ग्रहण नहीं लगेगा syzygy पोजीशन में। तो आप ये भी समझ गए होंगे कि ये किस तरह से होता है। देखिए हम आपको बताते हैं कि यह पृथ्वी है और चंद्रमा इसका चक्कर जो है कैसे लगाता है। ये आप देख रहे हैं इक्वेटर, इक्वेटर जो है आप देख रहे हैं 0 डिग्री। अब इससे 28 डिग्री तक ऊपर चले जाइए और फिर 28 डिग्री साउथ में भी चले आइए, तो चंद्रमा का जो तल है वो इस तरह से है पृथ्वी का चक्कर लगाने का, इस तरह से है। तो आप देख रहे हैं कि इक्वेटोरियल प्लेन नहीं है बल्कि इस तरह से चक्कर लगाते रहता है, तो इसीलिए syzygy का पोजीशन बनते रहता है। इसीलिए प्रत्येक पूर्णिमा और प्रत्येक अमावस्या को ग्रहण नहीं लगता है। तो मुझे लगता है कि आप इसको भी समझे होंगे। एग्जाम में क्वेश्चन आता है, इस चीज को जरूर आप याद रखे रहिएगा। अब इसका इफेक्ट क्या होता है ग्रहण का, तो ग्रहण का इफेक्ट क्या क्या होता है ये देख लीजिए। सबसे पहला तो ये इफेक्ट है कि आप नंगी आंखों से उसको नहीं देखना है, क्योंकि उससे एक्सरेज निकलते रहता है, और अगर आप नंगी आंखों से देखेंगे उसको तो फोटोपिया और इकोटोमिया नाम का बीमारी हो सकता है और आपका आंख डैमेज हो सकता है, इसके लिए उसको नहीं देखना चाहिए। साथ ही हम आपको ये बता रहे हैं कि जब ग्रहण लगता है तो क्या होता है, टेम्परेचर डिक्रीज हो जाता है, क्योंकि उसका प्रकाश जो है सूरज का पूरा अर्थ पे आ नहीं रहा है, इसलिए उस समय कहा जाता है कि पृथ्वी पे टेम्परेचर में थोड़ा सा कमी हो जाएगा। तो ये चीज़ है।
साथ ही हम लिखे शैडो वेस्ट टू ईस्ट बनेगा। अब जो यहाँ पे शैडो है वह शैडो वेस्ट टू ईस्ट बनेगा, क्योंकि पृथ्वी भी पश्चिम से पूरब की ओर घूमती रहती है। जैसे मान लेते हैं कि ये अर्थ है और ये भी ऐसे घूमती है और चंद्रमा भी इसके ऐसे ही चक्कर लगाते रहता है। तो जब शैडो बनेगा वो ग्रहण का, तो पश्चिम से पूरब ही बनेगा, वो ऐसे बनता है, ऐसे शैडो भी बनेगा इस तरह से। तो आप मेरे ख्याल से ये भी समझ गए हैं। और देखिए बहुत सारा अंधविश्वास जुड़ा हुआ है ग्रहण को लेकर के, लेकिन उस अंधविश्वास में दम नहीं है, उस अंधविश्वास को मानने की जरूरत है नहीं। आप सामान्य क्रियाकलाप उस दिन कर सकते हैं, बस खाली समुद्र में नहीं जाना रहता है। और